जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो हम आ गए हैं फिर से आप सबके लिए, और आज हम क्या लेकर आए हैं आपके लिए? आज हम लेकर आए हैं बेटा price elasticity of the demand. तो देखो, प्राइस Elasticity Of Demand से पहले अगर आपने थ्योरी ऑफ डिमांड नहीं पढ़ा तो मैं आपको पहले यही कहूँगा कि आप थ्योरी ऑफ डिमांड को पढ़िए, क्योंकि थ्योरी ऑफ डिमांड पढ़ने की वजह से आपको ये पता चल जाएगा कि कौन-कौन से लॉ अप्लीकेबल हैं या कौन-कौन से एग्जम्पशन अप्लीकेबल हैं आपके डिमांड में। पॉइंट क्लियर हो गया। तो चलो फिलहाल जिन बच्चों ने थ्योरी, थ्योरी ऑफ डिमांड पढ़ लिया है वो आगे बढ़ेंगे अपने नए चैप्टर की तरफ। और हमारा नया चैप्टर क्या है आपका? Elasticity Of Demand. तो देखो, जब आप Elasticity Of Demand की बात करते हो तो इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है? इलास्टिसिटी का मतलब होता है लचीलापन। और मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि जो आपका प्राइस होता है और जो डिमांड क्वांटिटी होती है वो दोनों एक दूसरे में क्या होती है? इन्वर्स होती है। इन्वर्स होने का मतलब क्या है सर? इन्वर्स होने का मतलब ये है कि जैसे जैसे हमारा प्राइस बढ़ेगा, हमारा हमारा डिमांड क्या होता रहेगा? घटता चला जाएगा। सही बात है कि नहीं? इस बात है भाई, यही बताया था ना कि जैसे जैसे हमारा क्या होता है, प्राइस बढ़ता है, वैसे वैसे हमारा डिमांड क्या होता है, घटता है। इसी के अपोजिट अगर हमारा प्राइस घट रहा है तो हमारा डिमांड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये बात समझ में आ गई। अब ये जो चैप्टर है ये आपको ये बताता है कि जो आपका प्राइस बढ़ रहा है उसकी वजह से जो डिमांड आपकी क्या हो रही है बेटा, घट रही है। कितनी घट रही है, कितनी घट रही है, या फिर जो आपका डिमांड बढ़ रहा है कितना बढ़ रहा है। यानी जब आप Elasticity Of Demand की बात करते हैं तो Elasticity Of Demand ये कहता है कि भैया प्राइस के बढ़ने पर क्वांटिटी हमारी घट रही है, ये सत्य है। ठीक उसी प्रकार प्राइस के घटने पर क्वांटिटी हमारी बढ़ रही है, तो ये आपका क्या कहता है, लॉ ऑफ डिमांड कहता है। ये आपका क्या कहता है, लॉ ऑफ डिमांड कहता है। तो Elasticity Of Demand ये कहता है कि सर परसेंटेज ऑफ चेंज बताने की जिम्मेदारी हमारी है। परसेंटेज ऑफ चेंज बताने की जिम्मेदारी क्या है, हमारी है। मतलब कितना प्राइस बढ़ा, क्या शब्द बोला मैंने बेटा, कितना प्राइस बढ़ा, कितना प्राइस चेंज हुआ, कितना प्राइस चेंज हुआ, और फिर उसके बाद कितना क्वांटिटी चेंज हुआ, कितना क्वांटिटी में चेंज आया, ठीक है, तो वो बताने की जिम्मेदारी आपकी किसकी है बेटा? Elasticity, price elasticity of demand की, ठीक है। आपने देखा होगा जब आप कभी भी रबड़ बैंड देखें, कभी रबड़ बैंड बच्चियां लगाती हैं अक्सर, किसी के पास है क्या? अगर है तो मुझे एक ज़रा दे दो, मैं दिखाना चाहूँगा। आप फेंको, मेरे पास फेंको। देखो ये रबड़ बैंड है मेरे पास, नॉर्मल शेप है। इसको आप क्या करो, खींचते जाओ, खींचते जाओ, खींचते जाओ। इसकी भी एक सीमा है, एक सीमा के बाद ये रुक जाएगा या फिर उसके बाद टूट जाएगा। यानी प्राइस को कितना बढ़ाएं सर हम कि हमारे डिमांड पे इफेक्ट ना करे, या प्राइस को कितना घटाएं जिसकी वजह से हमारी डिमांड पर इफेक्ट ना करे। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको जब डिमांड चेंज पढ़ा रहा था मैं, तो मैंने आपको बताया था कि इंडिविजुअल डिमांड और मार्केट डिमांड बताया था कि नहीं बताया था? बता रखा था। तो वहां पर इंडिविजुअल डिमांड भी हमें देखनी है और आपकी क्या देखनी है, मार्केट डिमांड भी देखनी है। क्लियर हो गया इतना? तो जरा लिखो मेरे साथ, इट्स रेफर। किसी ने पूछा कि भाई प्राइस, अच्छा इलास्टिसिटी समझ में आ गया ना, तो जरा इसकी डेफिनेशन लिखो। It's refer, it's refer to percentage, it's refer to percentage change in quantity, in quantity demanded, quantity demanded in response to percentage, percentage change in price of the commodity, price of the commodity. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, it's refer to the percentage change of the quantity demand in the response of the percentage change in the price. यानी प्राइस के बढ़ने और घटने पर सीधी सी बात है आपका डिमांड भी क्या हो जाएगा, बढ़ या घट जाएगा। तो कितना डिमांड बढ़ेगा, कितना प्राइस बढ़ेगा, वो आपका कौन एक्सप्लेन करेगा बेटा, Elasticity Of Demand एक्सप्लेन करेगा। बताइए बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा, कोई समस्या तो नहीं? अब देखिए आपको इस चैप्टर में पढ़ना क्या-क्या है ये हम पहले देख लेते हैं, ठीक है। इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया। अब बारी है कि सर इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या-क्या है। तो देखो सबसे पहले तो आपको यही पढ़ना है, क्या, प्राइस Elasticity Of Demand. क्या हमने price elasticity of demand complete कर लिया, पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया? सर पढ़ लिया।
दूसरा पॉइंट हमारा क्या है बेटा, degree of elasticity of demand. देखिए डिग्री का मतलब क्या है, इसमें मैं आपको पांच तरीके का पॉइंट समझाऊंगा। कितने तरीके का समझाऊंगा? पांच तरीके का पॉइंट समझाऊंगा, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि प्राइस के बढ़ने पर क्वांटिटी में क्या चेंजेस आ रहा है या प्राइस के घटने पर क्वांटिटी में क्या चेंजेस हो रहा है, वो सब आपको बताएंगे, जिसे हम क्या कहेंगे, degree of elasticity of demand. तीसरा पॉइंट है आपका बेटा method of calculating the elasticity of demand, यानी वो कौन-कौन से मेथड हैं जिससे हम Elasticity Of Demand को कर सकते हैं। उसके बाद आपको न्यूमेरिकल भी कराया जाएगा और फिर लास्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, factor affecting the elasticity of demand. Point clear हो गया बेटा। तो ये पांच पॉइंट आपको इस प्राइस Elasticity Of Demand में क्या करने हैं, पढ़ने हैं, और पांच में से आपने एक पॉइंट तो पढ़ ही लिया, अब बाकी चार पॉइंट हमें पढ़ने हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के पॉइंट हम लोग क्या करते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं। ये पॉइंट आप लोग ज़रूर नोट करिएगा साथ ही साथ, ठीक है। या इसका पीडीएफ अभी हम आपको कुछ देर में भेज देंगे, जैसा है वैसा पीडीएफ भेज देंगे आपको, ठीक है, आप वहां से नोट कर लीजिएगा। और जो बच्चे ऑनलाइन क्लास लेते हैं, अगर वो पीडीएफ चाहते हैं, पीपीटी चाहते हैं, तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, वहां से आप ये पीपीटी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा क्या, degree of elasticity of demand. तो जब हम degree of elasticity of demand की बात करते हैं तो मैंने आपसे कहा, क्या कहा बेटा, कि हमारे पास पांच डिग्री होती है। कितनी डिग्री होती है बेटा? पांच डिग्री होती है। जरा लिखेंगे मेरे साथ। सबसे पहला है आपका perfect elasticity, perfect inelasticity, perfectly, देखिए जरा, perfectly inelastic, inelasticity, perfectly inelasticity. दूसरा है आपका less elasticity of demand, less elasticity of demand. तीसरा है हमारा uni, unilateral elasticity of demand, ठीक है, ये हो गया हमारा तीसरा। अब चौथा देखते हैं। चौथा है बेटा आपका highly elasticity of demand, आप नहीं पढ़ रहे हो क्या? Elasticity of demand note down करो जल्दी। लास्ट है आपका बेटा परफेक्टली Elasticity Of Demand, ठीक है बेटा। अच्छा, इसको याद करने का एक तरीका मैं आपको बताता हूँ। ये कितने हो गए? पाँच। याद करना बड़ा सरदर्द होता है सर, कैसे याद करें, है ना। तो याद करने के देखो तीन तरीके, एक तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये क्या है बेटा? लेस। ये क्या है आपका? लेस। ये क्या है? बराबर। ये क्या है? ज़्यादा। ये क्या हो गया बेटा? कम बराबर ज़्यादा, कम बराबर ज़्यादा, कुछ हो नहीं। ये परफेक्टली इनइलास्टिक का मतलब क्या है? कुछ हो नहीं। और इसका मतलब क्या है? पता नहीं। कैसे? अब देखो, देखिए परफेक्टली इनइलास्टिक का मतलब क्या होता है। देखो इलास्टिसिटी हम आपका डिनोट कैसे करते हैं, इसको डिनोट करते हैं E capital E small D बराबर ज़ीरो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि प्राइस बढ़े या घटे, डिमांड पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। प्राइस बढ़े या घटे, इसका मतलब डिमांड पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल, जब पेट्रोल साठ रुपया का था तो भी मैं पाँच लीटर तेल डलवाता था अपनी गाड़ी में। आज पेट्रोल सौ रुपया का है तो भी मैं पाँच लीटर तेल डलवा रहा हूँ अपनी गाड़ी में, क्योंकि मुझे पाँच लीटर की आवश्यकता है। चाहे सौ रुपया का हो चाहे दो सौ रुपया का हो, तो मुझे क्या करना है, करना ही पड़ेगा। तो प्राइस बढ़े या घटे उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट उतनी है। ठीक है, तो ईडी बराबर क्या हो गया आपका? जीरो। और जीरो मतलब आपका क्या हो गया? इनइलास्टिक। प्राइस के बढ़ने और घटने पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। अभी ये चीजें मैं आपको लिखाऊंगा, तो निश्चिंत रहें आप, ठीक है। अभी समझा रहा हूं खाली। अब लेस इलास्टिक क्या होगा सर? लेस इलास्टिक को हम डिनोट करेंगे कैपिटल डी इस, इस कैपिटल ई स्मॉल क्या डी। और अच्छा एक बात बताइए, चेहरा किसकी तरफ खोलें? चेहरा मतलब देखो हमको ये वाला साइन लगाना है, ये वाला, ये स्मॉल और ये ग्रेटर देन वाला साइन होता है ना, तो इस वाले को जिसकी तरफ मुंह खुला रहता है उसको हाई कहते हैं, मतलब बड़ा कहते हैं, और जिसकी तरफ बंद रहता है उसे क्या कहते हैं? छोटा कहते हैं। तो ये क्या है? लेस इलास्टिक, मतलब प्राइस में कम चेंज आएगा। प्राइस में क्या होगा? कम चेंज आएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा बेटा, देखेंगे जरा, ये रहा वन, ठीक है। ये आपका क्या है, यूनिलैटरल। यूनिलैटरल मतलब क्या बेटा, बराबर, इक्वल, इक्वल ना। तो यहाँ पे क्या होगा, ईडी बराबर क्या, वन, मतलब जितना प्राइस में चेंज उतना क्वांटिटी में चेंज। और यहाँ पे क्या होगा बेटा, थोड़ा सा प्राइस चेंज हुआ, थोड़ा सा क्या हुआ, प्राइस चेंज हुआ और क्वांटिटी एकदम चेंज हो गई। कैसे, अभी कुछ देर में देखेंगे। और इनइलास्टिक का ये परफेक्टली Elasticity Of Demand, ये क्या है बेटा, ईडी इनफाइनाइट। इसको क्या कहते हैं बेटा, ईडी इनफाइनाइट। इनफाइनाइट का इसे दो ठे जीरो बना लो, ठीक है, ये बन गया। तो अगर किसी ने पूछा कि degree of, uh, elasticity of demand कितना है बेटा, तो आप क्या नाम देंगे सर, पांच तरीके का हमारा डिग्री ऑफ डिमांड होता है, Elasticity Of Demand होता है। पहला क्या है, परफेक्टली इनइलास्टिसिटी, दूसरा क्या है, लेस Elasticity Of Demand, फिर क्या है, यूनिलैटरल Elasticity Of Demand, फिर क्या है आपका हायरली, और फिर लास्ट क्या है आपका परफेक्टली Elasticity Of Demand. बात समझ में आ गई। तो अब हम करेंगे क्या सर, पढ़ेंगे कैसे कैसे। देखो इन सब का हम सबसे पहले आपको क्या समझाएंगे, मीनिंग समझाएंगे। मीनिंग को समझने के बाद हम फिर क्या देखेंगे बेटा, टेबल देखेंगे, और टेबल देखने के बाद फिर क्या देखेंगे, आपका डायग्राम भी देखेंगे। यानी तभी तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो हम इस टॉपिक को तीन पोर्शन में कवर करेंगे, क्या होता है, टेबल क्या बनेगी और इसका डायग्राम क्या होगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई, क्योंकि एग्जाम में यही तीनों आपके आंसर होंगे। तो सबसे पहले आपका पॉइंट क्या है, परफेक्टली इनइलास्टिसिटी। देखो परफेक्टली इनइलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है बेटा ध्यान से सुनना, मैंने क्या कहा, इनइलास्टिक। इनइलास्टिक का मतलब कि प्राइस में चेंजेस आ रहे हैं, या तो प्राइस बढ़े या तो प्राइस क्या हो बेटा, घटे। लेकिन अगर हम डिमांड की बात करें, अगर हम किसकी बात करेंगे, डिमांड की बात करेंगे, तो डिमांड में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, नो चेंज। क्या कहेंगे बेटा इसे हम, नो चेंज कहेंगे। बात समझ में आ गई। प्राइस बढ़े या प्राइस घटे, हमारी डिमांड पर कोई भी सम, आ, आपका आ, क्या कहते हैं प्रभाव नहीं पड़ेगा। एक और एग्जाम्पल, जैसे अगर हम आपके नमक की बात करें, नमक सबके घर में इस्तेमाल किया जाता है, बीस रुपए का या पच्चीस रुपए का आता है शायद, ठीक है। तो अगर मैं ये कहूँ कि भाई अब नमक आपका सौ रुपए का हो गया तो क्या करोगे, और एक महीने में आपको एक किलो नमक की आवश्यकता है तो क्या करोगे, आधा किलो नमक खरीदोगे अब?
खरीदना तो एक ही किलो पड़ेगा ना भाई, खरीदना क्या पड़ेगा, एक ही किलो पड़ेगा। ठीक उसी प्रकार अगर हम, अ, गैस सिलेंडर की बात करें तो गैस सिलेंडर पहले 400 का मिलता था, अब 11 या 1200 का मिलता है या शायद 900 का मिलता है। तो भाई अगर आपको एक महीने में गैस सिलेंडर की आवश्यकता है तो चाहे 400 का हो, चाहे 900 का हो, चाहे 1300 का हो, मालिक खरीदना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। यानी आपकी डिमांड पे कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है, प्राइस बढ़े या च-, प्राइस क्या हो बेटा आपका घटे। ये स्टेटमेंट समझ में आया कि नहीं आया? तो इस वाली कंडीशन को हम लोग कहते हैं perfectly inelastic situation. Perfectly inelastic situation. बात समझ में आ गई? अब देखो एक टेबल के माध्यम से हम इसको समझाते हैं। ये हो गया आपका प्राइस और ये हो गया आपका क्वांटिटी। जब प्राइस हमारा 5 रुपया था तो हम डिमांड करते थे 10 रुपया। फिर से प्राइस बढ़ गया, अब भी, भी हम डिमांड कर रहे हैं क्या, 10 रुपया। प्राइस हमारा 15 हो गया, अभी भी हम डिमांड कर रहे हैं क्या, 10। तो जरा बताइए प्राइस में चेंजेस आ रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? प्राइस में सर चेंज हो रहा है, लेकिन क्या क्वांटिटी डिमांड में कोई चेंज आ रहा है? कोई क्वांटिटी डिमांड में चेंज आ रहा है? नो सर। तो इस सिचुएशन को हम लोग क्या कहेंगे, परफेक्टली इन इलास्टिक सिचुएशन। ठीक है, price may be the increase और a decrease, the demand quantity does not affect of price change. बात समझ में आ गई बेटा? आइए अब इसका हम लोग डायग्राम बनाते हैं। तो डायग्राम बनाना लास्ट क्लास में मैंने आपको समझाया था, जब हम डिमांड नाम का चैप्टर पढ़ रहे थे तो मैंने आपको डायग्राम के बारे में समझाया था ना। चलिए नीचे क्या रहता है आपका, ये हो गया जीरो, इधर क्या रहता है बेटा एक्स, इधर क्या रहता है आपका वाई। अच्छा यहाँ क्या लिखते हैं हम लोग, क्वांटिटी। हाँ गलती मत करना, नहीं कुछ बच्चे नीचे प्राइस लिख दें, ऐसा नहीं करना। यूनिट हमेशा क्या रहता है बेटा, बेस में रहता है, बेस मतलब नीचे रहता है। और इधर क्या रहेगा आपका प्राइस। ठीक है बेटा, इधर क्या रहेगा प्राइस। हाँ गलती नहीं करना बेटा। चलो क्वांटिटी हम लोग लेते हैं आपका 5, ये हो गया 10, ये हो गया आपका क्या 15, और ये हो गया आपका क्या 20। ठीक है, प्राइस भी यही लेते हैं, 5, 10, 15 और ये क्या हो गया आपका 20। चलिए पहली सिचुएशन बताइए, पहली सिचुएशन क्या है? पहली सिचुएशन प्राइस कितना था 5 रुपया, और डिमांड कितना था हमारा 10 रुपया। प्राइस हमारा कितना था 5 और डिमांड हमारा कितना था 10, यही है ना।
यही है ना पॉइंट, देखो हमने मिला दिया। दूसरा सिचुएशन क्या है भाई, सर प्राइस हमारा दस हो गया और डिमांड कितना अभी भी है दस। ये देखिए, ये देखिए अभी भी यही है, सही है, सही चल रहा है। सर इस बार प्राइस कितना हो गया सर पंद्रह, डिमांड कितनी है बेटा अभी भी सर दस है। ये लीजिए आपका डायग्राम भी यहीं पे बनकर रेडी हो गया। यानी जब आप इलास्टिसिटी की बात करेंगे, परफेक्टली इन इलास्टिसिटी की बात करेंगे, तो ये जो आपका डीडी कर्व है, ये जो आपका क्या है डीडी कर्व है, ये पैरेलल है आपके किसके, प्राइस के, या वाई एक्सिस के पैरेलल है। ये आपका क्या है बेटा, वाई एक्सिस के पैरेलल है। यानी ये जो आपका कर्व बना है इसको हम क्या कहेंगे, ईडी। ईडी मतलब Elasticity Of Demand. तो ये ईडी क्या है बेटा, पैरेलल है। क्या है आपका, पैरेलल टू वाई एक्सिस, ठीक है, पैरेलल टू वाई एक्सिस। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी ने पूछा कि जरा बताइए परफेक्टली इन इलास्टिसिटी में जो आपका ईडी होता है वो किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के कि एक्स एक्सिस के? तो आप आंसर क्या देंगे, वाई एक्सिस के। एक नंबर का एमसीक्यू यहां से बनकर आता है। क्लियर हो गया बेटा? एक एमसीक्यू ये आएगा कि बताइए वो कौन सी सिचुएशन है जहां पे प्राइस के बढ़ने और घटने पर डिमांड पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो उस सिचुएशन का नाम क्या है, परफेक्टली इनइलास्टिक, यानी ईडी बराबर क्या, जीरो। ईडी बराबर क्या बेटा, जीरो। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चलो फिर इनइलास्टिक के बाद अगली बारी अब किसकी है बताइए, लेस वाले की कि ज्यादा वाले की कि बराबर वाले के? देखो अब याद करने का तरीका, पहले वाले में कुछ नहीं, दूसरे वाले में लेस मतलब कम, तीसरे वाले में क्या, बराबर। डायरेक्ट हाई पे मत जाओ। तीसरे वाला क्या है, अब ज्यादा है, तीसरा वाला अच्छा, तीसरा वाला बराबर है, चौथा वाला क्या है, हाई है ना, और पांचवा वाला राम भरोसे, मतलब इन वो आपका क्या, इनफाइनाइट, क्या होगा, इनफाइनाइट। ठीक है, चलो आओ देखते हैं। तो दूसरा है आपका लेस Elasticity Of Demand. तो देखो लेस Elasticity Of Demand का मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब ये होता है बेटा, सामने देखेंगे कि आपका जो प्राइस बढ़ रहा है या जो आपका प्राइस क्या हो रहा है, घट रहा है, यानी प्राइस में चेंज आ रहा है कि नहीं चेंज आ रहा है? चेंज आ रहा है सर। इससे लेस चेंज, इससे क्या बेटा, लेस चेंज, लेस का मतलब क्या, कम ना, लेस चेंज आएगा।
लेस चेंज क्या होगा? आएगा। कहाँ आएगा सर? आपके क्वांटिटी डिमांड में। आपके किसमें बेटा? क्वांटिटी डिमांड में। सर क्या बात कर रहे हो, एग्जाम्पल से बताओ तो समझ में आएगा। चलो एग्जाम्पल से समझते हैं डायरेक्ट। देखो ये आपका प्राइस हो गया, पी एक्स हो गया, और ये क्या हो गया आपका क्यू एक्स हो गया। तो प्राइस पहले हमारा क्या था, सौ रुपया था, ठीक है। तो हम डिमांड भी कर रहे थे कितना, सौ रुपये का कर रहे थे। प्राइस कितना था, सौ रुपये का था, हम डिमांड कर रहे थे कितना, सौ रुपये का। अब प्राइस हमारा दो सौ हो गया। अब हमारा प्राइस कितना हो गया, दो सौ, यानी यहाँ पे परसेंटेज ऑफ चेंज ज़्यादा है कि नहीं है? यहाँ पे परसेंटेज ऑफ चेंज क्या है, ज़्यादा है। तो अब देखो डिमांड में क्या होना चाहिए सर, देखो ध्यान से, पर डिमांड हमारा क्या हो गया, अस्सी रह गया। मतलब यहाँ पर परसेंटेज ऑफ चेंज क्या है बेटा, लेस है कि नहीं है? यहाँ पे परसेंटेज ऑफ डिमांड क्या है, लेस है, और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ प्राइस चेंज क्या है, ज्यादा है। तो इस सिचुएशन को हम लोग क्या कहेंगे, लेस Elasticity Of Demand. क्या कहेंगे आपका, less elasticity of demand. Note करो, चलो ध्यान दो, समझ में आ गया बेटा। चलो सर इसका ग्राफ बताओ, ग्राफ कैसे बनेगा। तो देखो ग्राफ के लिए देखो, चलो जल्दी से ग्राफ बनाते हैं। चलो जल्दी से आप लोग ड्रॉ करो। ये क्या हो गया आपका ज़ीरो, ये क्या हो गया एक्स, ये क्या हो गया आपका वाई, मतलब प्राइस। ये क्या हो गया आपका क्वांटिटी। बोलते रहिए, ठीक है, जब आप लोग नोट करते हैं तो बोलते भी रहा करिए ताकि याद रहे, याद भी हो जाए, ठीक है। तो पचास लेकर चलें, पचास, सौ, फिर डेढ़ सौ और फिर आपका क्या दो सौ। एक और बढ़ा लेते हैं दो सौ पचास। क्वांटिटी की बात करेंगे, पचास, कितना आपका सौ, फिर आपका कितना वन, एक सौ पचास, और फिर आपका कितना ये दो सौ, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। तो अब देखिए पहला, पहला सिचुएशन क्या है सर, जब हमारा प्राइस कितना था, सौ था, तो हमारी डिमांड कितनी थी बेटा, सौ। ये देखिए हमने यहाँ पे कट कर दिया, हमने यहाँ पे क्या कर दिया, कट कर दिया, ठीक है ना। फिर हमारी, हमारा प्राइस क्या हो गया बेटा, दो सौ। अब देखिए अस्सी मेरे ख्याल से है यहीं पे आएगा, ये जो मैं, अ, लाइन कर रहा हूँ, ठीक है।
तो हमारा प्राइस कितना हुआ 200, और हमारी जो क्वांटिटी डिमांड है वो क्या हो गई बेटा, हल्की सी कम हुई, ज़्यादा नहीं कम हुई है, बहुत हल्की सी कम हुई है, है ना। देखो प्राइस आपका इतना ज़्यादा बढ़ गया और क्वांटिटी आपका क्या हो गया, इतना कम हो गया, है ना। अब लाइन खींच लो बेटा, ठीक है, स्केल से आप लोग खींचिए एकदम बराबर बराबर। ये लीजिए, ये बन गया आपका क्या, ED less than 1। ED क्या आपका लेस देन 1। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई समस्या तो नहीं? तो लेस Elasticity Of Demand भी हमारा क्लियर हो गया। हाँ जी, लेस Elasticity Of Demand भी क्लियर हो गया, कोई समस्या तो नहीं ना बेटा? चले आगे, चलो अब बारी किसकी है, यूनिलैटरल, मतलब बराबर वाले की। अच्छा, बराबर वाले में कहानी क्या होती है जानते हो, कि जितना आपका प्राइस चेंज होगा उतना ही डिमांड भी चेंज होगा। क्या बोला मैंने, जितना प्राइस चेंज होगा, जितना प्राइस क्या होगा बेटा, चेंज होगा, उतना ही डिमांड, उतना ही डिमांड चेंज होगा। ठीक है, जितना प्राइस चेंज होगा उतना ही डिमांड भी क्या होगा बेटा, चेंज होगा। बात समझ में आ गई? तो इसी वजह से हम लोग इसे क्या कहते हैं, elasticity, unilateral Elasticity Of Demand. Example से देखते हैं, ये आपका प्राइस हो गया और ये आपका क्या हो गया, डिमांड। प्राइस हमारा क्या था आपका, देखिए प्राइस हमारा क्या था बेटा, 5, तो हम डिमांड कर रहे थे क्या, 10। अब प्राइस हमारा कितना चेंज हो गया, 10, अब डिमांड हमारी क्या हो गई, 5। बताइए यहाँ पे जो परसेंटेज ऑफ इंक्रीजमेंट है, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ जो डिक्रीजमेंट है वो बराबर ही तो है। Percentage of increasement and percentage of क्या, डिक्रीजमेंट इक्वल ही तो है। क्लियर हो गई बेटा? तो इस सिचुएशन को हम लोग क्या कहते हैं, unilateral Elasticity Of Demand. Clear हो गया? आइए इसका भी हम लोग क्या बनाते हैं बेटा, डायग्राम बनाते हैं, जल्दी से बना लेंगे। ये क्या हो गया आपका, वाई।
ये क्या हो गया आपका एक्स वाई एक्स ज़ीरो, ये क्या है आपका क्वांटिटी और ये क्या है आपका प्राइस। ठीक, आइए देखते हैं, पाँच और ये क्या है आपका दस। यहाँ पे क्या रखते हैं पाँच और यहाँ पे क्या रखते हैं दस। ठीक है, एक सेकेंड, ये हो गया वाई, ठीक ठीक दस, ये क्या हो गया आपका दस। चलिए मैच करिए। जब मेरा प्राइस कितना था पाँच, मैं डिमांड कितना करता था दस, ये रहा। ठीक है, मेरा प्राइस कितना बढ़ा दस, मेरा डिमांड कितना हो गया पाँच। ये देखिए मेरा डिमांड कितना हो गया पाँच। ठीक, बात समझ में आ गई बेटा। चलिए मैच करिए इसको अब यहाँ से, ये लीजिए ईडी आ गया मेरा, तो ईडी बराबर क्या वन। अच्छा एक चीज़ सुनो बेटा ध्यान से, कई बार एक क्वेश्चन आता है कि अगर ईडी बराबर वन है, ईडी बराबर क्या है वन है, तो सीधी सी बात है अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बराबर रेक्टेंगुलर शेप बन रहा है कि नहीं बन रहा है, रेक्टेंगुलर शेप बराबर बन रहा है कि नहीं बन रहा है, सही है ना। तो इस रेक्टेंगुलर शेप को क्या कहा जाएगा, ये सवाल कई बार उठता है। ये जो रेक्टेंगुलर शेप बन रहा है इस रेक्टेंगुलर शेप को क्या कहेंगे, तो इस रेक्टेंगुलर शेप को हम कहते हैं हाइपरबोला कहते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहते हैं। लिख लीजिए मेरे साथ, ठीक है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला।
ठीक है, हाँ गोला मत लिख देना, आपका मन करे सर गोला ही बन रहा है, हाँ गोला बन रहा है लेकिन वो रेक्टेंगुलर बन रहा है। ठीक है बेटा, एक नंबर का सवाल पूछते हैं कई बार, बात समझ में आ गई। तो ये यूनिलैटरल हो गया हमारा। अब उसके बाद अगला पॉइंट क्या है, देखो बराबर तक पहुंच गए थे, अब क्या होगा अगला, हाई वाला होगा, है ना। तो मतलब क्या है कि सर प्राइस कम चेंज हुआ लेकिन डिमांड क्या हो गई, ज्यादा चेंज हो गई। देखो क्या है इसमें, प्राइस कम चेंज हुआ बट डिमांड बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा चेंज हो गई, बहुत ज़्यादा चेंज हो गई। और इसका एग्जाम्पल हम आपको बताएं, आप लोगों ने मार्केट में दो तरीके की मैच बॉक्स देखी होगी, एक चमेली की आती है और एक किसान की आती है। चमेली वाले ने क्या किया कि अपना प्राइस दो रुपया कर लिया और किसान वाले ने एक ही रखा। अब एक बात बताइए, मैं गया दुकान पे, मैंने कहा भैया मैच बॉक्स देना, उसने कहा भैया दो रुपये देना। मैंने कहा अरे कल तक तो एक आती थी, अब दो रुपया कैसे? भैया कंपनी ने बढ़ा दिया तो बढ़ा दिया। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। बगलिया में एक किसान भी रखी थी, मैंने कहा ये कितने का है? उसने कहा भैया एक ही रुपए का है। मैंने कहा यह है दो, सही है कि नहीं है? और एक बात बताओ, अगर ये बुद्धि हम अपना रहे हैं तो क्या बाकी लोग भी तो अपनाए होंगे? समझ गए कि नहीं समझ गए? यानी थोड़ा सा प्राइस बढ़ा है लेकिन उसकी जो डिमांड है वो बहुत घट गई। जैसे एग्जाम्पल देखो, ये हो गया आपका प्राइस और ये हो गया आपका क्या, क्वांटिटी। प्राइस आपका सौ रुपये से एक सौ दस हुआ, थोड़ा सा बढ़ा। और क्वांटिटी की बात करें, पहले सौ रुपये में सौ लेते थे, अब एक सौ दस में कितना लेने लगे, बीस लेने लगे। कितना लेने लगे, बीस लेने लगे। तो यहाँ पे देखिए परसेंटेज ऑफ चेंज थोड़ा सा है और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ चेंज कितना है, बहुत ज़्यादा हो गया कि नहीं हो गया? तो ये क्या हो गया आपका, highly in sorry highly elasticity of demand. बात समझ में आ गई कि नहीं बेटा? बात समझ में आ गई? चलिए डायग्राम बनाते हैं इसका। ये हो गया ज़ीरो, ये क्या है आपका वाई, ये क्या है आपका एक्स, नीचे क्या लिखते हैं क्वांटिटी, इधर क्या लिखते हैं प्राइस। क्लियर? चलो अब पचास, सौ, डेढ़ सौ, और फिर आपका क्या दो सौ। इधर क्या हम्म, बीस से शुरू करते हैं ना, चलो बीस से करते हैं, बीस, चालीस, साठ, अस्सी और ये क्या हो गया सौ। चलिए बताइए, जब हम क्या थे आपके, कितने पे थे, सौ पे थे, तो हमने डिमांड कितना करते थे, सौ। सौ पे थे तो डिमांड कितना करते थे, सौ, यही होगा ना। सौ पे थे तो डिमांड भी हमारी क्या होती थी, सौ थी। क्लियर हो गया बेटा, क्लियर। अच्छा, थोड़ी सी डिमांड बढ़ी, थोड़ा सा एक पॉइंट हमने बढ़ाया, थोड़ा सा, ये देखो ये जो लाइन मैं खींच रहा हूँ, लेकिन डिमांड कितनी हो गई बेटा, बीस। ये देखिए, ये, ये रहा, ठीक है, ये देखिए, ठीक। बताइए इतना ज़्यादा कमी आ गई, प्राइस में कितना कमी आई, थोड़ी सी, डिमांड में कितनी कमी आ गई, अरे सर इतनी ज़्यादा, ठीक है। अब आप लोग ऐसे मिलाइए इसको, मिल जाएगी, मिल जाएगी, टेढ़ी मेढ़ी मिल जाएगी, स्केल से मिलाएंगे तो मिल जाएगी, ठीक है, स्केल से मिलाएंगे तो मिल जाएगी। बस ये है कि बहुत आपको बेंड करना पड़ेगा, बहुत बेंड हो जाएगा, ठीक है, बेंड हो जाएगा पूरा। समझ में आ गया बेटा, हाईली इलास्टिसिटी, ठीक है बेटा। अब बारी किसकी है बेटा, इन इलास्टिसिटी, माफ करिएगा, क्या, perfectly elasticity of demand. Perfectly elasticity of demand का मतलब क्या है सर, प्राइस में कोई चेंजेस नहीं है सर। प्राइस में क्या है बेटा, प्राइस में कोई चेंज नहीं, कोई चेंज नहीं, बट डिमांड में चेंज है। बट क्या है बेटा, डिमांड में चेंज है, बट डिमांड में चेंज है।
ठीक है, प्राइस में कोई चेंज नहीं है। एग्जाम्पल देखो, प्राइस है आपका मान लीजिए दस रुपया और क्वांटिटी डिमांड आप कर रहे थे मान लीजिए सौ रुपया, ठीक। प्राइस है अभी भी कितना, दस रुपया, लेकिन क्वांटिटी डिमांड हो गई कितना, दो सौ रुपया। यानी प्राइस में क्या कोई चेंज है सर? प्राइस में कोई चेंज नहीं है। और यहाँ पे क्या है सर? चेंज है। यहाँ पे क्या है? चेंज है। अगर आपको याद हो तो आपने एक पॉइंट ये भी पढ़ा था, परफेक्टली इनइलास्टिक। मतलब इसमें क्या था कि इसमें क्वांटिटी में चेंज नहीं हो रहा है और इसमें क्या नहीं चेंज हो रहा है, प्राइस में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो जहां पे क्वांटिटी में चेंज ना हो उस सिचुएशन को हम कहेंगे इनइलास्टिक सिचुएशन, और जहां पे प्राइस में चेंज ना हो उसे क्या कहेंगे, perfectly elastic of demand, perfectly elasticity of demand. बात समझ में आ गई बेटा? अब इसका डायग्राम वर्जन देखते हैं। चलिए डायग्राम देखते हैं बेटा जल्दी से। ठीक है, आओ देखो, चलो बनाओ जल्दी से। ये क्या हो गया बेटा आपका y zero, ये क्या हो गया आपका x। प्राइस कितना लें हम लोग, पाँच, ये क्या हो गया हमारा दस, क्वांटिटी पचास, सौ, डेढ़ सौ, और ये क्या हो गया आपका दो सौ। ठीक है, चलो देखो, जब प्राइस आपका कितना था, दस रुपया था, तो क्वांटिटी आप कितना ऑर्डर करते थे बेटा, सौ, यानी ये रहा। ठीक, अभी भी प्राइस कितना है आपका दस, क्वांटिटी डिमांड इस बार कितना कर रहे हो, दो सौ। ये देखिए, ये देखिए, तो इस समय जो आपका ईडी है वो किसके पैरेलल है? इस बार ईडी आपका किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। ये जो ईडी है ये किसके पैरेलल है, ये एक्स एक्सिस के क्या है बेटा, पैरेलल है। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और उसमें आपका जब आपका क्या होता था, इनइलास्टिक होता था, तो इनइलास्टिक में जो आपका ईडी है वो किसके पैरेलल था, वाई के पैरेलल था। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? पक्का ना? चलो, तो इसी के साथ आपका ये जो डिग्री ऑफ Elasticity Of Demand है ये क्या होता है आपका, समाप्त होता है। यानी आपने ईडी बराबर जीरो भी देख लिया, ED is a less than one देख लिया, ED is equal to one देख लिया, ED is a more than one देख लिया, ED is a infinite देख लिया, देख लिया। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका क्या, डिग्री ऑफ, माफ करिएगा, method of calculating the elasticity of demand. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? चलो फिर अगला हेडिंग डालो सभी लोग। चलो फिर बेटा अपना तीसरा टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं और हमारा तीसरा टॉपिक क्या है, how to calculate elasticity of demand. तो देखो जब आप Elasticity Of Demand की बात करोगे बेटा, जब आप किसकी बात करोगे, Elasticity Of Demand की बात करोगे, तो इसको कैलकुलेट करने के कितने मेथड हैं आपके, दो मेथड हैं। एक जो होता है आपका परसेंटेज मेथड और दूसरा जिसे हम कहते हैं आपका प्रोपोर्शनल मेथड। क्या कहते हैं बेटा, प्रोपोर्शनल मेथड। परसेंटेज मेथड और प्रोपोर्शनल मेथड, आप इन दोनों मेथड में से कोई भी मेथड आप यूज करेंगे, आंसर सबका क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। आइए वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप परसेंटेज मेथड की बात करेंगे तो यहां पे क्या लिखा है कि ईडी बराबर, अच्छा ये शब्द जरा ध्यान से देखना, यहां पे क्या लिखा है, ईडी बराबर माइनस, ईडी बराबर माइनस। यहां पे माइनस क्यों लिखा है मैं बताऊं? यहां पे माइनस इसलिए लिखा है बेटा क्योंकि आपने पढ़ा था कि जो आपका डिमांड होता है या जो आपका प्राइस होता है, इन दोनों के बीच में क्या रहता है, इनवर्स रिलेशन होता है। क्या होता है आपका, इनवर्स रिलेशन होता है। इनवर्स मतलब अपोजिट रिलेशन होता है, निगेटिव रिलेशन होता है। एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, दूसरा घटेगा तो पहला क्या होगा, बढ़ेगा। इसी वजह से यहां पे ये माइनस शब्द का क्या किया गया है, इस्तेमाल किया गया है। बात क्लियर हो गई बेटा, बात क्लियर हो गई। आगे देखेंगे क्या लिखा है, सर क्या हम बार बार हमको ये माइनस लगाना पड़ेगा? फॉर्मूला लिखते समय आपको ये माइनस लगाना पड़ेगा, याद रखिए इस बात को, ठीक है बेटा। आगे देखेंगे क्या लिखा है कि ईडी बराबर माइनस, फिर क्या लिखा है, percentage change in quantity divided percentage change in the price. Percentage change in the quantity divided percentage change in the price, ये पहला फॉर्मूला है। अब सवाल ये उठता है कि सर ये परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी कैसे आता है या percentage change in the price कैसे आता है? तो इसका जो फॉर्मूला होता है बेटा ध्यान से सुनना, इसका फॉर्मूला होता है, मेरे साथ लिखेंगे स्टार देके, delta Q, delta Q upon Q into hundred.
Delta Q upon Q into hundred. अब आपके मन में आएगा सर एक बात बताओ, ये डेल्टा क्यू क्या होता है, ये डेल्टा क्यू कैसे कैलकुलेट होता है? तो बेटा डेल्टा क्यू कैलकुलेट होता है new value of the price minus old value of the price. ध्यान से सुनना, क्या बोला मैंने? New value of the price minus old value of the price, या आप ये भी कह सकते हो, अच्छा क्वांटिटी की बात कर रहा था, माफ करिएगा, new value of the quantity minus old value of the क्या क्वांटिटी। और जब प्राइस की बात करोगे तो new value of the price minus old value of the price. बात क्लियर हो गई बेटा? तो यहां पे डेल्टा क्यू बराबर स्टार देके लिखेंगे आपका Q one minus Q, Q one minus क्या आपका क्यू। अच्छा ये क्यू वन क्या है बेटा? न्यू क्वांटिटी, इसको क्या कहते हैं हम? न्यू क्वांटिटी, ठीक है। इस वाले को क्या कहेंगे बेटा? ओल्ड क्वांटिटी। क्या कहेंगे बेटा? Old quantity. बताओ समझ में आया कि नहीं आया? किसी ने पूछा how to calculate delta Q, तो क्या कहेंगे आप? New quantity minus old quantity. Clear हो गया बेटा? उसके बाद अगला पॉइंट क्या है आपका? Change in price. अच्छा आप बताओ फॉर्मूला क्या होगा? वही फॉर्मूला होगा जो क्वांटिटी को लेकर था, यानी यहां पे भी हम वही फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, क्या? Delta P upon P into क्या आपका हंड्रेड। अच्छा डेल्टा पी कैसे निकलेगा जरा बताओ, दिमाग में आ गया ना बेटा? डेल्टा पी कैसे निकलेगा? New value of, new value of price minus old value of the price. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? P one minus P, P one minus क्या आपका पी। बात समझ में आ गई बेटा? तो ये था आपका परसेंटेज मेथड। जब आप प्रोपोर्शनेट मेथड की बात करते हो तो देखो अगर आप ध्यान से देखो तो जो चीजें यहां पे लिखी हैं वही चीजें पूरा का पूरा एक्सप्लेन करके यहां पर भी तो लिख दी गई हैं। यहां पे क्या लिखा है? Delta Q upon Q into P divided delta P, यही तो लिखा है। और फिर उसके बाद एक दूसरा फॉर्मूला, चाहे आप इसको यूज करो चाहे इसको यूज करो, यानी delta Q upon delta P into P upon Q. अब डेल्टा क्यू भी कैसे निकलता है ये भी हमको पता है, डेल्टा पी भी कैसे निकलता है ये भी हमको क्या है पता है। इसमें कोई समस्या तो नहीं ना बेटा? अब डायरेक्ट हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फॉर्मूला साथ ही साथ याद करते रहिएगा, फॉर्मूला आपको साथ ही साथ क्या करते रहना है, याद करते रहना, क्योंकि जैसे ही आप फॉर्मूला याद कर लेंगे आपका आंसर आपके सामने आना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के क्वेश्चन को क्या करते हैं बेटा जी, हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिया गया है, इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए। क्वेश्चन कहता है कि एट 26 पर यूनिट डिमांडेड, at 26 per unit demanded, यहाँ पे रुपीज लगा लीजिएगा, 26 रुपीज है ये, ठीक है, 26 रुपीज है आपका। आप कितना डिमांड क्वांटिटी करते थे बेटा? 30 क्वांटिटी करते थे। यानी कहने का मतलब है कि जब आपका, आपका प्राइस कितना था 26 और आपका क्वांटिटी कितना था 30, आपका प्राइस कितना था 26, आपका प्राइस कितना है 30। फिर आगे कहता है कि if the price increase 26 to 30, यानी ये 26 से क्या हो गया बेटा 30, तो आपका जो डिमांड है वो डिमांड कितना हो गया 15। वो डिमांड क्या हो गया आपका 15। अब आपसे क्वेश्चन कहता है कैलकुलेट ईडी, कैलकुलेट क्या आपका ईडी। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया क्वेश्चन? अब कौन सा फॉर्मूला यूज करें, परसेंटेज चेंज इन वाला लगाएँ या फिर delta Q upon delta P? अच्छा एक चीज याद रखिएगा, क्वांटिटी ऊपर रहेगा, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं सर फॉर्मूला कैसे याद करें। क्वांटिटी ऑलवेज ऊपर, प्राइस ऑलवेज क्या नीचे, ये बात याद रखना, क्वांटिटी क्या रहेगा ऊपर रहेगा। चलो हम यहाँ पे फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला क्या था आपका, बराबर minus change in, change in quantity demanded, change in quantity demanded divided change in price demanded, change in price, ठीक है। अच्छा चेंज इन क्वांटिटी कैसे निकलता है, अब इसके लिए आपको बनाना पड़ेगा वर्किंग। ये क्वेश्चन जब आप जैसे मान लीजिए एग्जाम में आता है तो आपको ये प्रॉपर वर्किंग भी बनानी पड़ेगी, ठीक है। प्रॉपर क्या बनानी पड़ेगी, वर्किंग बनानी पड़ेगी। तो आप वर्किंग नोट बनाएँगे यहाँ पे और लिखेंगे क्या, percentage change in quantity demanded, quantity क्या बेटा डिमांडेड। फॉर्मूला क्या था आपका जरा बताएँगे? फॉर्मूला था हमारा sir delta Q upon delta, sorry delta Q upon Q into क्या, इंटू हंड्रेड। या इसके जगह आप ऐसे भी लिख सकते हो, बताएँ कैसे, Q one minus Q upon Q into hundred, ऐसे लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते? ये छोड़ो डेल्टा फेल्टा, क्या लिखे, क्यू वन माइनस क्या क्यू अपॉन क्यू इंटू क्या आपका हंड्रेड।
ठीक है, आओ देखते हैं। ठीक है, चलो आ... बैठो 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 बैठो, इधर आओ, इधर चलो आओ देखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे आ, पहले एक बात बताइए, सामने देखेंगे बेटा, ये हो गया हमारा Q, ध्यान से देखिए, ये हमारा हो गया क्या Q, और ये हो गया हमारा क्या Q1, ये हो गया हमारा P, ये हो गया हमारा क्या P1। यही तो कहानी है ना। चलिए सॉल्व करिए जरा जल्दी से इसको, बताइए कितना आएगा आपका, कितना आएगा भाई आपका, पंद्रह माइनस तीस डिवाइडेड पंद्रह इंटू हंड्रेड, यही तो होगा। पंद्रह माइनस तीस डिवाइडेड पंद्रह कितना आएगा बेटा, जल्दी से बताएंगे भाई। Q1 कितना है आपका, पंद्रह है ना, और Q1 से आपको करना है तभी तो आएगा answer. Q1 minus Q upon क्या Q, और Q, सो माफ करिएगा यहाँ पंद्रह नहीं, यहाँ तीस होगा, यहाँ पे तीस होगा, माफ करिएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा तीस होगा। कितना आएगा बेटा जी यहाँ पे टू हंड्रेड, डिवाइड करके देख लीजिए भैया, पंद्रह माइनस तीस इंटू हंड्रेड डिवाइडेड थर्टी, फिफ्टी आएगा बेटा, पचास आएगा। अरे भैया ये जीरो से ये जीरो काट दिए, ठीक है, यहाँ से यहाँ से यहाँ से काटोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, पाँच आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, फिर पचास आ जाएगा। करो यार, फिफ्टी माइनस फिफ्टी, वही तो माइनस फिफ्टी लीजिए, ये आ गया आपका चेंज इन क्वांटिटी। अब दूसरा क्या निकालेंगे, change in price, change in price, वही वाला फॉर्मूला लगाइए, क्या लगेगा, delta P upon P into hundred. ठीक है बेटा, जरा फॉर्मूला पुट करिए, बेटा फिफ्टी नहीं आएगा, फिफ्टीन आएगा। फिफ्टीन माइनस थर्टी, फिफ्टीन आ गया इंटू हंड्रेड डिवाइडेड थर्टी, हाँ सही पचास आएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे कितना आएगा, न्यू वैल्यू क्या है आपकी, तीस माइनस छब्बीस डिवाइडेड क्या आपका छब्बीस गुणे क्या सौ, कितना आएगा बेटा जरा बताएंगे। तीस माइनस छब्बीस गुणे सौ डिवाइडेड छब्बीस, ये आ गया आपका fifteen point three eight four, three eight four, ठीक है। अब बस आप यहाँ पे इसको क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, minus fifty divided fifteen point three eight four. अच्छा यहाँ वाला जो माइनस है ईडी बराबर माइनस, इस माइनस से ये माइनस कट जाएगा, इस माइनस से ये माइनस क्या हो गया, कट गया। अब सीधा डिवाइड कर लीजिए, पचास डिवाइडेड fifteen point three eight four, और आंसर आपका आ जाएगा बेटा, आंसर आ जाएगा आपका three point two five zero, ठीक है, अप्रॉक्स। पॉइंट में कोई अंतर आ सकता है, आप चेक कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन। तो जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है बेटा जी, समझ में आ गया। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। देखिए नोट हो गया है सबका ना, नोट हो गया है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि आपका जो प्राइस इलास्टिसिटी है, ध्यान से सुनिएगा, वो कितना है आपका, माइनस ट्वेंटी है। मतलब आपको ईडी कैलकुलेट करके दे रहा है, ध्यान से सुनिएगा, आपको क्वेश्चन क्या कर रहा है, कैलकुलेट करके दे रहा है, ध्यान से देखना बेटा। और वो भी कितना दे रहा है कैलकुलेट करके, जरा देखेंगे कितना है आपका, टू। ईडी आपको क्या दे रहा है, दो दे रहा है। फिर कहता है कि प्राइस फॉल टेन टू एट, यानी आपको पी भी दे रहा है, पी कितना दे रहा है, दस, और आपको पी वन कितना दे रहा है, आठ। जैसे जैसे क्वेश्चन पढ़ते जाइए वैसे वैसे पॉइंट को आप फाइंड आउट करते जाइए। फिर आपसे क्वेश्चन कहता है कि find the percentage increase in quantity demand, यानी आपको क्वेश्चन में निकालना क्या है, percentage change in क्वांटिटी डिमांड, इसको आपको क्या करना है बेटा, फाइंड करना है। क्वेश्चन समझ में आ गया कि नहीं आ गया? क्वेश्चन आ गया समझ में? आपको क्वेश्चन में क्या क्या दे रहा है? ईडी दे रहा है कितना, माइनस दो। पी वन कितना दे रहा है, पी, ठीक है, हाँ माइनस ट्वेंटी, माफ करिएगा, ठीक है। पी कितना दिया है आपका दस, पी वन कितना दिया है आठ, और चेंज इन क्वांटिटी डिमांड कितना है आपको ये निकालना है। तो फॉर्मूला पुट करिए जल्दी से, ईडी बराबर माइनस परसेंटेज चेंज इन, ध्यान देंगे फॉर्मूला लिखिए, percentage change in a quantity demand divided percentage change in price. ठीक है बेटा, तो अब आपको ध्यान से देखना है, आपको ईडी कितना दिया है ये बताइए, माइनस ट्वेंटी। आपको ईडी कितना दिया है, माइनस ट्वेंटी, ठीक है। परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी आपको नहीं पता है, परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी आपको नहीं पता है, लेकिन हाँ परसेंटेज चेंज ऑफ प्राइस आप निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हैं तो निकालिए, वर्किंग नोट बनाइए जल्दी से। Working note, percentage change in price, formula क्या था आपका, डेल्टा, या फिर डेल्टा छोड़ो, क्या फॉर्मूला था आपका, P one minus P upon क्या, पी इंटू क्या, हंड्रेड। तो अब बताइए जरा पी कितना था, पी है दस, पी वन कितना है आठ, यानी आठ माइनस क्या दस डिवाइडेड क्या दस इंटू क्या आपका हंड्रेड। जरा बताइए कितना परसेंट आएगा। ऊपर तो दो आ जाएगा, दो गुणे दो सौ हो जाएगा, दो सौ डिवाइडेड दस, यानी कितना आ गया आपका, बीस आ गया। कितना आ गया बेटा आपका, बीस आ गया। परसेंटेज कितना आ गया आपका, बीस। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अब क्या करें सर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दें। क्या कर दें, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यानी चेंज इन क्वांटिटी, जरा बताइए कितना आएगा, जरा बताइए कितना आएगा बेटा? माइनस से माइनस अभी उड़ा देंगे ना, काहे परेशान हो। यहाँ पे माइनस आएगा, माइनस बीस आएगा, माइनस बीस आएगा तो माइनस से माइनस उड़ जाएगा कि नहीं उड़ जाएगा? माइनस से माइनस उड़ गया, खत्म। यहाँ वाला माइनस और यहाँ वाला माइनस खत्म हो गया कि नहीं खत्म हो गया? जरा बताओ बेटा कितना आएगा? चार सौ, यानी कितना परसेंट हो गया आपका? चार सौ परसेंट हो गया। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक, चलो फिर आगे देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं। तो आपका परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी कितना परसेंट हो गया आपका? चार सौ परसेंट हो गया। ठीक है, अच्छा ये सारे क्वेश्चन आपको आपकी किताब में मिल जाएंगे, ये जानिए, ये सारे क्वेश्चन आपको आपकी किताब में क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे देखेंगे, कोई बात नहीं, अगर आप क्वेश्चन नोट कर रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं बेटा। आगे देखेंगे, एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जरा, अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है when price of goods is rise from the twenty to twenty three, यानी आपको यहां पे P दिया है कितना, बीस, और P1 कितना दिया है आपको, तेईस दिया है। क्वेश्चन जैसे पढ़ो वैसे लिख दो कि क्वेश्चन में कह क्या रहा है या दिया क्या क्या है। फिर कहता है कि सर डिमांड फॉल हो गई कितनी परसेंट, तीस परसेंट, यानी change in quantity demand, percentage change in quantity demand, ये कितना परसेंट हो गया भैया, तीस परसेंट हो गया। अब आपसे क्वेश्चन कहता है calculate the ED, calculate the क्या आपका ईडी। क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? लगाएंगे आप लोग कि हम लगाएं? चलो हम ही लगाते हैं, आप भी लगाइए। ठीक है बेटा, फॉर्मूला क्या था भैया, ईडी बराबर minus percentage change in quantity demand, change in क्या, quantity demand divided percentage change in price. ठीक है भैया, तो अब आप देखिए जरा ध्यान से, आपको क्वांटिटी डिमांड का प्राइस तो दिया है, कितना दिया है, बीस दिया है, है ना भैया, कितना दिया है, बीस दिया है, divided percentage change in price, ये निकालना पड़ेगा। इसके लिए बनाओ क्या, वर्किंग नोट। इसके लिए बनाओ क्या बेटा जी, वर्किंग नोट। चलो बनाओ, माफ करिएगा तीस दिया है, ठीक है।
चलो आगे देखेंगे। यहाँ पे क्या आएगा बेटा, चेंज इन प्राइस, यानी P one minus P divided क्या आपका P इंटू हंड्रेड। तो P1 कितना है आपका 23 माइनस 20 डिवाइडेड क्या 20 डिवाइडेड क्या आपका 100, यानी 23 माइनस 20 डिवाइडेड 20 इंटू क्या 100, कितना आएगा करके देखेंगे, 3 आएगा, 300 भागे 20, 300 भागे 20, 15, 15, ये आ गया 15। आंसर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बेटा? 30 डिवाइडेड 15, आंसर कितना आ गया 2, यानी ईडी हमारा कितना आ गया 2 आ गया। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा जी। और कौन सा 2, क्योंकि इस बार माइनस का कोई चांस तो कटा नहीं किसी से, ये माइनस दो आया है क्योंकि माइनस इस बार कहीं कटा ही नहीं है, कि कटा है इस बार नहीं कटा है सर, तो माइनस दो। क्लियर हो गया बेटा क्वेश्चन, क्वेश्चन क्लियर हो गया। आइए फिर एक और क्वेश्चन करते हैं। सर कितना क्वेश्चन करेंगे? अरे जितना करोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा है भाई आपके लिए। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन जरा ध्यान से पढ़िए। इसमें क्वेश्चन कहता है कि for the commodity of delta P, delta P upon P minus two. अरे डेल्टा पी अपॉन पी, अरे ये भी तो कह सकता था चेंज इन प्राइस, लेकिन क्वेश्चन देखो कैसे घुमा रहा है आपको। आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है sir delta P divided P into hundred कितना आ रहा है आपका, माइनस दो आ रहा है। क्या आ रहा है आपका, माइनस दो आ रहा है। बात समझ में आ गई बेटा। फिर उसके बाद आगे क्वेश्चन क्या कहता है कि एन Elasticity Of Demand, यानी ईडी आपको दिया है। ईडी कितना दिया है आपको, minus zero point six, minus zero point six percentage of quantity demand, percentage of क्या, क्वांटिटी डिमांड। निकल जाएगा कि नहीं निकलेगा, कैसे निकलेगा? ईडी बराबर minus percentage change in quantity divided percentage change in price. अब देखिए ईडी आपको ऑलरेडी दे रखा है कितना, माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स, क्वांटिटी आपको नहीं पता, परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी ये नहीं पता है, ठीक है बेटा, ये नहीं पता है, लेकिन हाँ ये आपको पता है परसेंटेज चेंज इन प्राइस कितना, माइनस दो, कितना है आपका माइनस दो। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करें यानी कितना आ जाएगा आपका फिर अब परसेंटेज, देखो माइनस से माइनस कट जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। फिर कहता है परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी कितना, point zero point six into two कितना आएगा बेटा, इंटू करिए point zero six into point zero point six into two कितना आ जाएगा बेटा, वन पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और जब आप इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, जब आप इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा आपका, बारह परसेंट हो जाएगा। सर कैसे, अरे भैया सौ से गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, बारह परसेंट आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, करके देख लेना, ठीक है। चलो इतना ही खैर रहने दो, क्या करोगे इतना दिमाग लगाने को, छोड़ो यही लिख, लिख देना बस, ठीक है बेटा। चलें आगे, चलें, चलो आगे बढ़ते हैं, अब अगले नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है बेटा। एक बार गुणा करके देख लो, शायद गलत किया है मैंने गुणा, ठीक, चले फिर, चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये दीजिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि from the following table calculate the price elasticity of demand by percentage method. By percentage method आपको क्या दिया है बेटा, प्राइस दिया है, आपको क्या दिया है, टोटल एक्सपेंडिचर दिया है। जब कभी टोटल एक्सपेंडिचर दिया हो तो टोटल एक्सपेंडिचर का फॉर्मूला क्या होता है ये जान लो। टोटल एक्सपेंडिचर का हमारा फॉर्मूला होता है बेटा क्वांटिटी इनटू प्राइस। क्या फॉर्मूला होता है बेटा, क्वांटिटी इनटू प्राइस। तो आपको टोटल एक्सपेंडिचर दिया है, ये गेट खोल दो, आपको टोटल एक्सपेंडिचर दिया है, तो क्या आप इससे क्वांटिटी फाइंड आउट कर सकते हैं कि नहीं फाइंड आउट कर सकते हैं?
सर फाइंड आउट कैसे करें? अरे इसको फाइंड आउट करने के लिए total expenditure, total expenditure divided क्या कर दीजिए, प्राइस कर दीजिए, क्या क्वांटिटी नहीं आ जाएगा? यानी 600 भागे क्या 4 और 500 भागे क्या 4। बताइए जरा, क्या हमारा क्वांटिटी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? क्या आ जाएगा आपका? 5 आ जाएगा। ठीक है, 500 भागे, अ, 5, ठीक है, 600 भागे 4, 500 भागे 5। जरा बताइए कितना आएगा? 600 भागे 600 भागे 4 करेंगे तो हमारी क्वांटिटी कितनी आ जाएगी भाई? 150। फिर 500 भागे 5 कितनी आ जाएगी आपकी? 100। तो ये आ गया हमारा Q, ये आ गया हमारा Q1, ये आ गया हमारा P, ये आ गया हमारा P1। बताइए क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं, ED बराबर percentage change in quantity divided percentage change in price. ठीक है, डायरेक्ट उठाते हैं फॉर्मूला, कैसे बताएं? देखो Q1 minus Q divided Q into क्या 100, यही ना, divided P1 minus P, P1 minus क्या P डिवाइडेड क्या P इंटू क्या 100। बताइए इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं ना किसी को। मैंने क्या किया कि भाई अलग-अलग लिखने के जगह मैंने क्या कर दिया, एक में लिख दिया। अब सॉल्व हो जाएगा ना, चलो कर ही देते हैं। क्यू, अ, Q1 कितना है आपका? 100, 100 माइनस 150 डिवाइडेड क्या 150 गुणे क्या 100 डिवाइडेड। फिर P, P1 कितना है 5 माइनस 4 डिवाइडेड क्या 4 इंटू क्या 100। चलो जल्दी बताओ कितना आएगा। 100 माइनस, यहाँ आ गया आपका 33.33 divided 4 minus 5 minus 4 divided 4, यहाँ आ गया 25।
Thirty three point three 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 divided twenty five. Answer आ गया आपका one point three three three. Point का थोड़ा सा इधर उधर अंतर हो सकता है, ठीक है, पॉइंट का इधर उधर आंसर हो सकता है। चलें आगे, बहुत आसान है। कठिन लग रहा है क्या? कठिन लग रहा है भाई? फॉर्मूला अगर याद है, अगर फॉर्मूला याद है तो बिल्कुल कठिन नहीं लगेगा। आइए इसी बात पे एक और क्वेश्चन करते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कहता है। कहता है कि price of commodity increase 50 to 60, यानी आपको फिर से यहाँ पे क्या दे दिया, P और P1 दे दिया। P कितना था 50, P1 कितना था 60। फिर कहता है कि आपका, अ, क्वांटिटी डिमांडेड इनिशियली 200 यूनिट। इनिशियली मतलब क्या होता है बेटा आपका स्टार्टिंग। इनिशियली मतलब क्या होता है आपका स्टार्टिंग। कितना है 200 है, यानी आपको डायरेक्टली कह रहा है वो कि भैया जो आपका Q था वो कितना यूनिट है, 200 यूनिट है। और आगे क्वेश्चन कहता है कि what should be the new quantity, यानी Q1 क्या होगा, what should be the new quantity. अगर ED आपका बराबर 1 है, ED बराबर क्या है आपका 1 है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि ED बराबर 1 का मतलब है कि जितना परसेंटेज चेंज ऑफ क्वांटिटी होगा उतना परसेंटेज चेंज ऑफ क्या होगा, डिमांड, अ, प्राइस होगा, प्राइस होगा, प्राइस मतलब percentage change of the price is equal to the percentage change of the quantity. यही तो कहानी थी, यही कहानी थी ना। आइए सॉल्व करते हैं। तो ED बराबर minus delta Q upon delta P। ये कौन सा मेथड हम इस्तेमाल कर रहे हैं, प्रोपोर्शनेटली मेथड, ठीक है, इनटू, चलिए आगे देखेंगे, delta Q upon delta Q upon delta P into, फिर क्या लिखेंगे आपका, P अपॉन Q, है ना भैया। आइए देखते हैं। तो क्या आपको डेल्टा Q पता है? नहीं सर, हमको डेल्टा Q कहाँ पता है, हमको डेल्टा Q नहीं पता है, लेकिन हमको डेल्टा P पता है। निकालना पड़ेगा, डेल्टा P निकालना पड़ेगा भाई। डेल्टा P कैसे निकलेगा, P1 माइनस P, यही तो है, अपॉन क्या P इंटू क्या 100। चलिए जल्दी से बताइए कितना आएगा आपका, 60 माइनस 50 अपॉन 50 इंटू 100, कितना आएगा भाई?
साठ माइनस पचास गुणे सौ डिवाइडेड पचास, यानी कितना आ गया बीस, कितना आ गया बीस। चलिए यहाँ मैंने बीस लिख दिया। पी पता है क्या आपको? हाँ सर पता है। कितना है पी? पचास। क्या आपको क्यू पता है? पता है सर। कितना? दो सौ। कितना है आपका? दो सौ। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? पक्का ना? हम्म, अच्छा एक चीज़ और सुन लो ध्यान से, डेल्टा पी का हमारा फॉर्मूला क्या था मैं बताऊं? डेल्टा पी का फॉर्मूला था पी वन माइनस पी था, अपॉन पी नहीं था। ये देखो फॉर्मूला, ये देखिए फॉर्मूला। और आप लोग बस बस सर कैसो आ जाए आंसर, बस देखा जाएगा। मतलब ये अगर ये नहीं होगा मालिक, ठीक है। चलिए ध्यान देंगे, एक मिनट, यहाँ से ये हटाना पड़ेगा। यहाँ पे क्या आएगा? पी वन माइनस पी। तो यहाँ पे अब क्या आ जाएगा बेटा जल्दी से बताना, कितना आएगा? साठ माइनस पचास, यानी डेल्टा पी कितना आएगा? दस आएगा। समझ में आया भैया? सब में कैसे गलत हो गया? वहां पे चेंज इन निकालते थे, यहाँ पे खाली डेल्टा निकाल रहे हैं हम। ये तो देखो, वहां पे परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालते थे, निकाल रहे हैं। ठीक है बेटा, चलिए तो यहाँ पे अब आपका क्या आ जाएगा? दस आ जाएगा। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए, यहाँ से ये कट गया, ध्यान से सुनिए, यहाँ से जीरो से ये जीरो कट गया, तो आपका ध्यान से देखिए भैया, ध्यान देंगे। अब यहाँ पे आपका क्या करना है, ये जीरो से जीरो मैंने काट दिया, अब गुणा करिए, ये आपका क्या आ जाएगा? फाइव डेल्टा क्यू बराबर क्या? दो सौ। फिर डेल्टा क्यू बराबर दो सौ भागे क्या? पाँच। दो सौ भागे क्या आपका? पाँच। कितना आएगा बेटा? फोर्टी। ठीक है, और आपको निकालना क्या था? आपको निकालना था कि what should the new quantity, हमारी न्यू क्वांटिटी कितनी है, तो कैसे निकालेंगे? अभी देखिए डेल्टा क्यू आ गया है आपका कितना? चालीस। अब डेल्टा क्यू बराबर क्यू वन माइनस क्यू। तो डेल्टा क्यू तो आपको दिया है चालीस, क्यू वन कितना है नहीं पता, लेकिन क्यू पता है हमें कितना, दो सौ। तो फिर क्यू वन बराबर दो सौ माइनस क्या चालीस, आंसर कितना आ गया एक सौ साठ, यानी क्यू वन कितना है आपका एक सौ साठ। लीजिए क्वेश्चन क्लियर हो गया। तो आपको देखिए जो गलतियां होती हैं अक्सर बच्चों से, क्या-क्या गलतियां होती हैं? सर डेल्टा पी निकालना था लेकिन हम परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालने लगे। ये नहीं करना है, बल्कि आपको सारा फॉर्मूला क्या करना है, कॉन्सेप्ट वाइज याद रखना है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा जी? चलें आगे, चलो आगे देखेंगे। चलो नोट करो जल्दी से। चलिए बेटा आगे देखेंगे। अभी जो चीज़ें नहीं समझ में आई है अभी कुछ देर में डिस्कस करेंगे, आगे देखेंगे। अब आपका देखिए स्टार्टिंग अगर हम बात करें तो स्टार्टिंग में मैंने आपको क्या कराया था, पांच पॉइंट नोट करवाए थे, और उस पांच पॉइंट में से आपके कितने पॉइंट हो चुके हैं, कंप्लीट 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 कंप्लीट। अब ये बाकी है factor affecting elasticity of demand, important है, थ्योरी के पोर्शन के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Factor affecting price elasticity of demand, कौन कौन से वो फैक्टर हैं जो आपकी Elasticity Of Demand को इफेक्ट करते हैं, जिनमें सबसे पहला फैक्टर आपका क्या है, नेचर ऑफ द कमोडिटी। जब आप नेचर ऑफ कमोडिटी की बात करेंगे यानी गुड्स के नेचर की बात करेंगे, तो गुड्स के नेचर को हम लोग तीन भागों में क्लासीफाई किए हैं। कितने भागों में क्लासीफाई किए हैं? तीन भागों में क्लासीफाई किए हैं। एक है आपका नेसेसरी गुड्स, जिसके बिना काम ही नहीं चल सकता। एक है आपका लग्जीरियस गुड्स, जो सिर्फ लोग क्या करते हैं, अपनी सुख सुविधाओं को बढ़ाने के लिए करते हैं। और तीसरा है आपका कंफर्ट गुड्स।
मतलब क्या है कि इसके बिना ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप रहोगे नहीं, आप रहोगे, दुनिया छोड़कर नहीं जाओगे, रहोगे आप। जैसे नेसेसरी गुड्स में अगर हम खाना पीना छोड़ दें, नेसेसरी के मतलब क्या है, खाना पीना अगर छोड़ दें तो कई दिन सर्वाइव करेंगे। लेकिन सोचो अगर हम कपड़ा ना पहने, एक महीना हम कपड़ा ना पहने तो क्या हम सर्वाइव करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। कपड़ा ना पहने तो क्या सर्वाइव नहीं करेंगे? अरे कभी कौआ देखे हो कपड़ा पहने हुए? कभी भैंस को देखे हुए ब्यूटी पार्लर जाते हुए? नहीं देखे होगे भाई। अब अलग बात है कि आप लोग कुछ और सोचने लगे तो <laughs> ठीक है, आगे देखेंगे, चलिए आगे देखेंगे। तो नेसेसरी गुड्स में ऑलवेज याद रखिए कि आपकी लेस इलास्टिसिटी होती है। ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनिएगा, नंबर यहां से एमसीक्यू में आएगा। नेसेसरी गुड्स में आपकी क्या रहती है, लेस इलास्टिसिटी। और लेस इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है सर? लेस इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है सर, ये बताओ। लेस इलास्टिसिटी का मतलब होता है कि जहां पे आपका प्राइस में क्या रहेगा बेटा, चेंज तो होगा, लेकिन क्वांटिटी डिमांड में जो चेंज होगा वो क्या होगा, प्राइस के कंपेयर में कम होगा। क्या होगा, कम होगा। यानी प्राइस ज्यादा होगा चेंज और क्वांटिटी डिमांड क्या होगा आपका, कम होगा। यानी जो लेस इलास्टिसिटी है वो किसके लिए है, नेसेसरी गुड्स के लिए है। किसके लिए है आपका, नेसेसरी गुड्स के लिए। आप लोगों ने डायग्राम जहां बनाया होगा वहां पे लिख लीजिएगा नेसेसरी गुड्स। फिर उसके बाद अगला पॉइंट हमारा क्या है सर, अगला पॉइंट क्या था हमारा, लग्जीरियस। तो लग्जीरियस की गुड्स की जब हम बात करते हैं तो यहां पे क्या लिखा है, मोर Elasticity Of Demand. क्या लिखा है बेटा आपका, मोर Elasticity Of Demand. और मोर Elasticity Of Demand का मतलब क्या होता है, हाईली इलास्टिसिटी, मतलब जहां पे आपका प्राइस कम चेंज होता है लेकिन उसकी जो डिमांड होती है वो क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। जैसे जब समर वेकेशन आता है या जब वो कहते हो विंटर सेल आता है या समर सेल आता है या इंड सीजन सेल आता है तो थोड़ा सा ही तो प्राइस कम होता है। गाड़ियों में दस पांच हजार का कम कर देंगे वो, जो गाड़ी आपकी दस लाख की मिलती थी वो गाड़ी आप नौ लाख पचास हजार की मिलेगी। पचास हजार का अंतर आया लेकिन डिमांड खाट दे बढ़ गई। होता है कि नहीं होता है? होता है। तो जो जितने भी आपके लग्जीरियस गुड्स होते हैं, जितने भी आपके क्या होते हैं बेटा, लग्जीरियस गुड्स होते हैं, उनमें जो इलास्टिसिटी देखी जाती है वो क्या रहती है आपकी, हाई वाली देखी जाती है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा, लिख लीजिएगा जहां पे आपने डायग्राम बनाया था। उसके बाद अगर हम कंफर्ट की बात करें तो कंफर्ट में आपका क्या रहता है, मॉडरेट रहता है। मॉडरेट का मतलब जैसा प्राइस वैसा डिमांड, जैसा प्राइस वैसा क्या डिमांड। बात समझ में आ गई बेटा? एक नंबर का सवाल यहां से कई बार पूछा गया है।
कि लग्जीरियस गुड्स में क्या इलास्टिसिटी होगी, नेसेसरी में क्या होगी और कंफर्ट में क्या होगी। एग्जाम्पल के रूप में देख लीजिए, ब्रेड है, क्लोथ है, बटर है। लग्जीरियस में कॉस्टली फर्नीचर है, कार है, और नेसेसरी में जो भी आप अपने हिसाब से समझ सकें। दो तीन एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है बेटा, समझ में आ गया। अब आगे देखेंगे दूसरा फैक्टर क्या है। ये पहला फैक्टर समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब दूसरा फैक्टर क्या कहता है? दूसरा फैक्टर कहता है अवेलेबिलिटी, मतलब सर सब्स्टिट्यूशन की बात अगर हम करेंगे, इसकी बात करेंगे सब्स्टिट्यूशन की। देखो जिस प्रोडक्ट का सब्स्टिट्यूट है मार्केट में, जिस प्रोडक्ट का सब्स्टिट्यूट है मार्केट में, वहां पे इलास्टिसिटी क्या रहेगी, मोर रहेगी। जैसे अगर हम टी और कॉफी का एग्जाम्पल लें, अगर हम किसका एग्जाम्पल लें, टी और कॉफी का एग्जाम्पल लें, तो वहां पे जो इलास्टिसिटी आपको देखने को मिलेगी वो क्या रहेगी, मोर रहेगी। मतलब क्या है, मतलब क्या है कि एक का थोड़ा सा गया, दूसरे का पूरा गया, प्राइस थोड़ा सा गिराओ, डिमांड बढ़ा दो, ये वाला कॉन्सेप्ट। और सर मान लो जिसका सब्स्टिट्यूट ही नहीं है सर, फिर तो इनइलास्टिक है, चाहे प्राइस बढ़ाओ चाहे प्राइस घटाओ, डिमांड वही की वही रहेगी। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो आपने आ, एक प्रोडक्ट देखा होगा आईफोन, आईफोन देखा होगा, उसका सब्स्टिट्यूट अभी नहीं आया है मार्केट में, लेकिन एंड्रॉयड फ़ोन के सब्स्टिट्यूट है मार्केट में। ओप्पो ले लो, वीवो ले लो, शॉमनी ले लो, पोको ले लो, लेकिन आईफोन का क्या सब्स्टिट्यूट है मार्केट में? मतलब उस विंड उस सॉफ्टवेयर का सब्स्टिट्यूट है क्या? मैं फ़ोन की बात नहीं, मैं सॉफ्टवेयर की बात कर रहा हूँ। आईफोन में खुद का सॉफ्टवेयर होता है ना, और विंडो में आपका खुद का अपना रहता है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? चलो, इसीलिए देखो दो दो लाख तीन तीन लाख का बिकता है फ़ोन, बिकता है कि नहीं बिकता? बिकता है मार्केट में। चलिए आगे देखेंगे। फिर उसके बाद अगर गुड्स की सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है तो मोर इलास्टिक, और अगर गुड्स का सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है तो आपका इन इलास्टिक। फिर अगला पॉइंट क्या है, पोस्टपोन्ड ऑफ द यूजेस. ध्यान से सुनिएगा बेटा, पोस्टपोन्ड ऑफ यूजेस यानी जिस प्रोडक्ट के यूज को आप पोस्टपोन्ड कर दें, जिस गुड्स के यूज को आप क्या कर दें, पोस्टपोन्ड, मतलब इस महीने नहीं, चलो अगले महीने देखेंगे, चलो अगले नहीं अब जनवरी फरवरी में देखेंगे, अभी क्या चल रही, फरवरी चल रही है ना, ठीक है यार जून जुलाई में देख लेंगे, या ठीक है दो तीन महीना बाद देखेंगे। तो अगर ऐसा कुछ है तो वहां पे जो इस इलास्टिसिटी देखी जाती है वो क्या देखी जाती है, मोर देखी जाती है। और सर जिसको आप पोस्टपोन्ड ही ना कर सको सर, चाहिए मतलब चाहिए, चाहिए मतलब क्या चाहिए, तो भैया वो क्या हो जाएगा, इनइलास्टिक। एक एग्जांपल देते हैं, कोविड के टाइम में मुझे आ, क्या कहते हैं वो आ, जो ऑक्सीमीटर होता है जो आपके बॉडी का वो बताता है ऑक्सीजन लेवल, वो चाहिए था। चाहिए मतलब चाहिए, तो 200-500 रुपए का ऑक्सीमीटर मैंने साढ़े चार हजार रुपए में खरीदा था।
चाहिए मतलब चाहिए, प्राइस कितना बढ़ रहा है उससे हमें कोई मतलब नहीं है, मतलब चाहिए तो चाहिए, लेकिन अगर पोस्टपोन कर सको तो फिर मोर। क्लियर हो गया बेटा। फिर उसके बाद कहता है इनकम ऑफ बायर। अगर किसी इनकम बायर की इनकम क्या है बेटा, लेस है, कहता है if the income of the buyer is there is a less elasticity of demand. मतलब अगर इनकम किसी बायर की हाई है, यहाँ पे पॉइंट रहना छूट गया है, यहाँ अगर किसी बायर की इनकम क्या है बेटा, हाई है, तो वहाँ पे लेस इलास्टिसिटी देखी जाएगी। वहाँ पे क्या देखी जाएगी, लेस इलास्टिसिटी देखी जाएगी। लेकिन अगर किसी बायर की इनकम क्या है, कम है, तो फिर वहाँ पे क्या देखी जाएगी, मोर इलास्टिसिटी देखी जाएगी। क्या देखी जाएगी, मोर इलास्टिसिटी देखी जाएगी। क्योंकि अगर आपको याद हो तो इनकम और डिमांड का इन, क्या था, पॉजिटिव रिलेशन था। अगर आप थ्योरी ऑफ डिमांड पढ़े थे तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि इनकम और डिमांड का क्या रहता है, पॉजिटिव रिलेशन होता है। मतलब मेरी इनकम कम है, थोड़ा सा प्राइस घटा तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट खरीदूंगा कि नहीं खरीदूंगा। थोड़ा सा प्राइस बढ़ा, अबे छोड़ो यार पैसा नहीं है, <laughs> पैसा बहुत नहीं है, चलो होता है कि नहीं होता है, होता है। चलो आगे देखेंगे, अगला फैक्टर देखेंगे। फिर कहता है सर हैबिट। हैबिट तो बेटा बड़ी खतरनाक चीज है, इसमें आप ये जान लीजिए कि इनइलास्टिक है। जैसे लोग क्या खींचते हैं, लोग क्या खींचते हैं, इतनी बड़ी सिगरेट शायद दस बारह रुपए की आती है, देखो इनको अट्ठारह पता है, बताओ इनको, चलो बेटा अट्ठारह बीस पचास जो भी है रेट, ठीक है। तो हैबिचुअल है, अगर क्या है हैबिचुअल है तो वहां पे इनइलास्टिक चाहे जितना प्राइस है देना तो देना पड़ेगा। ये देखिए इसमें कहता है proportion of the income spend to the commodity, ध्यान से सुनिएगा, प्रपोर्शन ऑफ द इनकम यानी हम अपनी इनकम कहां ज्यादा खर्च करना चाह रहे हैं। इसमें लिखा है if the consumer spend the large proportion of their income, कहां पे, कार पे, स्कूटर पे, मतलब ये कौन सा हो गया, कंफर्ट वाले हो गए कि नहीं हो गए। स्कूटर तो कंफर्ट हो गया, लेकिन कार क्या हो गया, लग्जूरियस हो गया, तो वो फिर आपका क्या हो जाएगा, मोर इलास्टिसिटी। और सर नहीं सर हम खाना पीना में खर्च करेंगे, भैया ठीक है जाओ, फिर क्या इन इलास्टिसिटी, खाना पीना, दांत साफ करने वाला मंजन, टॉयलेट साफ करने, करने वाला क्लीनर, पोछा लगाने वाला डॉक्टर क्लीनर, तो वो क्या हो जाएगा आपका इनइलास्टिक। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। चलिए एक लास्ट पॉइंट देखेंगे, टाइम पीरियड। टाइम पीरियड की बात करेंगे, अगर शॉर्ट टर्म टाइम पीरियड है तो फिर क्या हो जाएगा आपका इनइलास्टिक, अगर लॉन्ग पीरियड है तो फिर आपका क्या इलास्टिक। बात समझ में आ गई बेटा। चलिए फिर अब वो घड़ी जिसका आप लोगों को बड़ी देर से इंतजार था।
थैंक यू बेटा। चैप्टर यहीं पे क्या होता है, समाप्त होता है। बात समझ में आ गई बेटा? देखो मैं भी खुश हो रहा हूँ, मैं भी खुश हो रहा हूँ, ठीक है। तो चलो फिर आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। कोई भी समस्या रहे तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर बताइए। ख्याल रखिए आप सभी अपना, दुआओं में याद रखिएगा। जय महादेव।